मध्य प्रदेश के कटनी में गोल्ड लोन फाइनेंस कंपनी में 15 किलो सोना और 30 लाख नकदी लूटपाट की घटना में बेऊर जेल में बंद सुबोध सिंह का नाम सामने आया है, जिसके बाद सवाल ये उठ रहा है कि सुबोध बिहार की सबसे बड़ी सुरक्षित जेल की चार दीवारी में कैद है, लेकिन फिर भी देश के अलग अलग राज्यों में पुलिस के लिए ये सिरदर्द बन गया है। चार सालों में जेल में रहते हुए उसके खिलाफ एक दर्जन से ज़्यादा मामले दर्ज हो चुके हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर कैसे जेल में बंद अपराधी अपने गुर्गों से अपराध को अंजाम दिलवा रहे हैं। राजधानी का केंद्रीय आदर्श कारा बेऊर पिछले कुछ महीनों से पटना पुलिस के लिए सिरदर्द बन गया है। जेल में बंद अपराधी जिले में हो रहे अपराधों को अंदर से ही कंट्रोल कर रहे हैं। हत्या, लूट, रंगदारी की साजिश जेल में से ही रची जा रही है, जिसे बाहर घूम रहे कुख्यात के गुर्गे अंजाम दे रहे हैं। महज तीन महीने में जेल के अंदर दो बार बड़े पैमाने पर छापेमारी की गई, मगर हालात नहीं सुधरे। कुछ पेशेवर अपराधियों को बेऊर जेल में भागलपुर स्थित आदर्श केंद्रीय कारा में भेजा गया था, लेकिन वे कानूनी दांव पेच लगा लौट आए। हाल में ही चूड़ी मार्केट से रंगदारी मांगने वाला बेऊर जेल का कैदी भवानी ऑडियो में राहुल नामक बंदी से मोबाइल का चार्जर मांगते और दूसरे को गांजा बनाने का आदेश देते सुनाई दिया। जेल प्रशासन की उदासीनता के कारण शहर में संगीन अपराध हो रहे हैं, जिस पर रोक लगाना पटना पुलिस के लिए चुनौती बन गई है।
मध्य प्रदेश में मल्लापुरम फाइनेंस में 26 नवंबर 2022 को तकरीबन 16 केजी सोना की लूट हुई थी, जिसमें कटनी पुलिस के द्वारा दो लोगों को ऑन द स्पॉट गिरफ्तार किया गया था, जिसमें एक बक्सर का लड़का था और एक हाजीपुर का लड़का था। उसके बाद उसकी जब वहाँ से पूछताछ हुई थी तो उसकी पूछताछ के क्रम में पटना में एक पीयूष नाम के लड़के का नाम आया है। वो लड़का आइडेंटिफाई हो गया है और उसकी गिरफ्तारी करने के लिए वहाँ से एक टीम आई हुई है। हम लोग वहाँ से उसको सहयोग दे रहे हैं। और इसके अलावा बक्सर से एक गिरफ्तारी हुई है, उसमें एसटीएफ ने भी सहयोग दिया है और जिस ग्रुप के बाकी लोग हैं, इसमें वहाँ से जैसे जैसे हम लोगों से जो भी इंफॉर्मेशन और इनपुट आ रही है तो उनका टीम यहाँ पे कैंप कर रहा है और उनकी हम लोग लगातार मदद करवा रहे हैं।
इसमें खुफिया सुबोध सिंह जो भी बेऊर में है उसका हाथ बताया जा रहा है तो उसको लेकर के क्या स्टेप?
अभी तक का जो अनुसंधान है, क्योंकि इस प्रकार का जो अपराध शैली के आप सब जान ही रहे हैं, आप लोग क्राइम के ऊपर बहुत देर का रिपोर्टिंग कर रहे हैं, इस प्रकार की जितनी घटनाएँ हुई हैं मेजर अन्य राज्यों में, और उसमें सुबोध सिंह का इनवेरिएबली नाम आता है कि सुबोध सिंह और एक पुल्लू सिंह नाम का अपराधकर्मी है जो कि मूल रूप से समस्तीपुर का रहने वाला है। तो ये जो टीम आई है, कटनी वाली टीम आई है, ये भी सुबोध सिंह के ऊपर बेऊर जेल में भी जाके पूछताछ की गई है और सुबोध सिंह का इसमें नाम आया है और बाकी जो भी साक्ष्य अनुसार है वहाँ पे जो अपना वो वारंट का कार्रवाई करेंगे तो यहाँ से फिर प्रोडक्शन वारंट लगा के इसको वहाँ पे उपस्थापित कराया जाएगा।
सर ब्रज किशोर दुबे जी।